असलाव अलेकूम वेलकम टू फून बोई डॉट कॉम ऑफिशल यूट्यूब चैनल आज की वीडियो के अंदर मैं दो स्मार्टफून का फुल कंपाइशन करने वाला हूँ दोनों स्मार्टफून ओपो कंपणी तरफ से आते हैं और अब तक के लेटर्स स्मार्टफून है एक तरफ मेरे पास है ओपो A11 के जबके दूसरी तरफ मेरे पास है ओपो A12E यहां पर ओपो A11 के और ओपो A12E को ओवरल देखा जाए तो आपको ज़ादा कुछ डिफरेंस देखने को नहीं मिलता एक दो चीजों के अंदर डिफरेंस है वो मैं आपको वीडियो के अंदर बता दूँगा तो वीडियो पूरी देखेगा यहां पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बताते चलें कि अगर आप OPPO A11E के या फिर OPPO A12E या फिर किसी भी स्मार्टफून से मुतालिक इंफरमेशन में इंटरस्टेड हो तो को विजिट कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन ने मिल जाएगा यहां पर डिस्प्ले से बात को स्टार्ट की जाए तो दोनों स्मार्टफून के अंदर आपको 6.2 इंचिस का IPS LCD इसी डिस्प्ले मिलता है ड्यू ड्रॉप नॉच वाला और यहां पर जो रेजलिशन है दोनों स्मार्टफून की वह भी 720p की है यानि कि आपको यूट्यूब बगार के उपर जो मैक्सिमम स्ट्रीमिंग का ऑप्शन मिलेगा वह 720p तक का ही मिलेगा यहां पर फॉर्दर आ केमरा और इंटर्नल की बात करते हैं लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दें और आज की वीडियो का लाइक टार्गेट रखते हैं 50 लैक्स का और उमीद है आप हमेशा किन लाइक टार्गेट पूरा कर देंगे इसके लाव चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफ इसके लाइड़ का सेंसर मिल जाता है यहां पर पिक्टर कॉल्टी भी दोलों पूर्ट समार्फोन की पिक्जा चाहा है जादा को देखने को नहीं मिलता क्योंकि यहाँ पर जो सेंसर प्रक्राइब क्य गए जाए के गया है कैमरे के दर वह भी सिमिलर है फर्दर यहां पर November 11 के अनधर 5MP responsable you drop notch और इसी तुरब 2 मेर он 7 तर शेयलिड का सेल्फी मिलता है फुल नोच लिभूंगे यहां पर आइफ़ून जैसी नोच बढ़ने को मिलत है इसके लड़कर यहां पे इनटेर्न को बात की जाए तो उपो A11K के अंदर आपको MediaTek Helio P35 का प्रोसेसर देखने को मिलता है जो के 22 नानोमीटर के आर्किटेक्चर के उपर फैबरीकेटेट है जबके उसी तरफ यहाँ पे OPPO A12E के अंदर आपको Snapdragon 450 का प्रोसेसर मिलता है जो के 14 नानोमीटर के आर्किटेक्चर के उपर फैबरीकेटेट है यहाँ पे परफॉर्मस वाइस बाइज की जाए तो OPPO A11K के काफियत तक अच्छा परफॉर्म करेगा OPPO A12E के मुखाबले में और यहाँ पे ओवराल जो परफॉर्मस है बैटरी के मामले में वो भी OPPO A11K की जादा भैतर होने वाली है इसके लावा यहाँ पे दोनों स्मार्टफून के अंदर आपको 430MH की बैटरी मिल जाती है और साथ में चार्ज करने के लिए कोई फास चार्जिंग का आप्शन नहीं मिलता यहाँ पे दोनों स्मार्टफून के अंदर आपको 10W की स्टेंडर चार्जिंग देखने को मिलेगी इसके लावा यहाँ पे OPPO A11K का एक ही वरिंड लाउंच किया है 2GB 32GB का जिसकी प्राइस आपको आफ्टर डिसकॉंट 17-18,000 रुपे की मिलती है जबके उसी तरफ OPPO A12E का भी आपको एक ही वरिंड मिलता है 3GB 64GB का जिसकी प्राइस आफ्टर डिसकॉंट आपको 18,000 से 19,000 के दर्मियान देखने को मिलती है यहाँ पे आज की वीडियो के कंपैजन विनर की बात की जाए तो मेरे साब से OPPO A11K यहाँ पे आपको काफे तक अच्छी परफॉर्मस मिल जाती है OPPO A12E के मुखाबले में जबके परफॉर्मस वाइस आपको काफे तक similarities देखने को मिलती है जबके उसी तरफ storage और RAM के मामले में बात की जाए तो OPPO A12E के अदर आपको काफी अच्छी storage और RAM मिल रही है जो कि आपको OPPO A11K के अंदर नहीं मिलती आज का comparison पसंद आजा तो वीडियो को like देना मत भुलिएगा और केसी भी smartphone से मतालएक आपको information चाहिए हो तो phoneboy.com को जरूर विजिट करेंगा लिंक आपको description मिल जाएगा OPPO A11K से मतालएक मजीड वीडियो के चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेकर notification bell पे किलिक कर दें मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो अपना ख्यार लखेगा अल्ला हाफिज